आप सभी पत्रकार बंधुओं का भारतीय जनता युवा मोर्चा rajasthan के द्वारा आयोजित इस प्रेस वार्ता में मैं स्वागत करता हूं। 2014 में इस देश ने BharatiyaJanataParty के नेतृत्व में Narendra Modi जी की सरकार बनाई और यह जो सरकार बनी, यह सरकार 9 वर्ष पूर्ण करने जा रही है। साथियों, ये जो 9 वर्ष हैं, यह सुशासन के 9 वर्ष हैं, ट्रांसपेरेंसी के 9 वर्ष हैं। मोदी सरकार के जो 9 वर्ष हैं वो युवाओं को डिवोटेड 9 वर्ष हैं। मोदी सरकार के 9 वर्ष महिला सशक्तिकरण के 9 वर्ष हैं। BharatiyaJanataParty पूरे देश में पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय जेपी नड्डा जी के नेतृत्व में महासंपर्क अभियान चला रही है और rajasthan में भी BharatiyaJanataParty rajasthan के अध्यक्ष आदरणीय CPJoshi जी के नेतृत्व में पूरे प्रदेश में यह कार्यक्रम प्रारंभ हो चुके हैं और अनेकों अनेक कार्यक्रम लोकसभा स्तर पर, विधानसभा स्तर पर, मंडल स्तर पर और बूथ स्तर पर आयोजित किए जा रहे हैं। युवा मोर्चा के कार्यकर्ता, युवा मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय तेजस्वी सूर्या जी के नेतृत्व में पूरे देश में 4 कार्यक्रम आयोजित कर रहे हैं। इनमें पहला कार्यक्रम है लाभार्थी संवाद कार्यक्रम। पूरे देश में और rajasthan के अंदर भारतीय जनता युवा मोर्चा rajasthan केंद्र सरकार की योजनाओं से जो जो आमजन लाभार्थी हुए हैं, बेनिफिशरीज हैं, उन सभी से संपर्क करके उनसे संवाद करने का कार्य करेगा। यह लक्ष्य लिया है कि पूरे rajasthan में इस एक माह में जब महासंपर्क अभियान चलना है, करीब 10 लाख लाभार्थियों से संपर्क करके संवाद करने का काम भारतीय जनता युवा मोर्चा rajasthan के कार्यकर्ता करेंगे। साथियों, मुझे ये कहते हुए बहुत ही गर्व की अनुभूति होती है कि 2014 के अंदर उस समय जो नव मतदाता थे उन्होंने अपना सपोर्ट Narendra Modi जी को दिया, उन्होंने अपना वोट BharatiyaJanataParty और Narendra Modi जी को दिया। 2019 में जब लोकसभा चुनाव हुए तो और भी अधिक संख्या में नव मतदाताओं ने BharatiyaJanataParty और Narendra Modi जी की सरकार को चुना। नव मतदाता 2014 से लेकर 2019 और आज BharatiyaJanataParty का अभिन्न अंग बन चुके हैं। उनका विश्वास BharatiyaJanataParty की शक्ति है। अभी कुछ दिन पूर्व BharatiyaJanataParty rajasthan ने पूरे प्रदेश के अंदर नव मतदाता अभियान चलाया। 7 जून से लेकर 10 जून तक एक विशेष कार्यक्रम के अंतर्गत भारतीय जनता युवा मोर्चा rajasthan के कार्यकर्ता नव मतदाताओं को पार्टी से जोड़ने का काम करेंगे, नव मतदाताओं को भारत के लोकतंत्र से जोड़ने का काम करेंगे और इसके साथ-साथ इन 7, 8, 9, 10 जून को प्रत्येक जिले के अंदर नव मतदाता सम्मेलन भी आयोजित करने का काम भारतीय जनता युवा मोर्चा rajasthan के कार्यकर्ता करेंगे। साथियों, 11 तारीख से लेकर 20 तारीख तक, 11 जून से लेकर 20 जून तक युवा मोर्चा के कार्यकर्ता प्रत्येक मंडल के अंदर बाइक रैली के माध्यम से मोदी सरकार की जो नीतियाँ हैं उनको जनता के बीच में ले जाने का काम करेंगे। प्रत्येक मंडल में बाइक रैली आयोजित की जाएगी और उस बाइक रैली के दौरान युवा चौपाल, लाभार्थी संवाद, लाभार्थी चौपाल, महिला चौपाल आदि आयोजित करके लाभार्थियों से और आम जनमानस से संवाद करने का काम भी युवा मोर्चा के कार्यकर्ता करेंगे। ये लक्ष्य लिया गया है कि इन बाइक रैलियों के माध्यम से लगभग 2 लाख आम जनमानस से युवा मोर्चा के कार्यकर्ता कनेक्ट होने का काम, उनसे संवाद करने का काम करेंगे। इसके साथ-साथ मोदी सरकार की जो योजनाएँ हैं, मोदी सरकार के जो कार्य हैं, उनको लेकर युवाओं के मध्य ऑनलाइन प्रश्नोत्तरी का भी कार्यक्रम आयोजित किया जाएगा। यह निश्चय किया गया है युवा मोर्चा rajasthan के पदाधिकारियों के द्वारा, उनकी टीम के द्वारा कि प्रत्येक जिले के अंदर लगभग ढाई हजार जो युवा हैं वो इस ऑनलाइन प्रश्नोत्तरी में भागीदार बनेंगे और इस ऑनलाइन प्रश्नोत्तरी के माध्यम से भी जो मोदी सरकार की योजनाएँ हैं उनकी जानकारी rajasthan का जो युवा है उन तक पहुंचेगी। साथियों, 2014 में इस देश के युवाओं ने देश के प्रधानमंत्री के रूप में आदरणीय Narendra Modi जी को चुना था। जिस व्यक्ति को देश का प्रधानमंत्री चुना था, आज वो वैश्विक नेता के रूप में हमारे सामने है। इस देश का नेतृत्व करने के साथ-साथ इस विश्व को किस प्रकार से दिशा देनी है उसमें भारत के प्रधानमंत्री आदरणीय Narendra Modi जी अपनी भागीदारी निभा रहे हैं। यह देश अपनी भागीदारी निभा रहा है। इस देश में सेल्फ एम्प्लॉयमेंट को लेकर जो इकोसिस्टम डेवलप करने का काम भारत के प्रधानमंत्री आदरणीय Narendra Modi जी ने किया है, stand up India, startup India के माध्यम से जो काम हुए हैं वो मेरे को लगता है कि विश्व के कई देशों के सामने एक बहुत बड़ा लक्ष्य है कि इस प्रकार के काम दूसरे देश भी कर सकें। देश में पिछले बहुत वर्षों तक किसी प्रधानमंत्री ने ये विचार नहीं किया था कि सफाई अभियान चलना चाहिए। आज स्वच्छता जो है वो आम जन के जीवन का हिस्सा बन चुका है। प्रत्येक घर में शौचालय बन रहे हैं। अभी मुझे जैसलमेर जिले में जाने का जब मौका मिला, सीमावर्ती जिलों में जो युवा मोर्चा ने कार्यक्रम करे, तो जैसलमेर विधानसभा का जो बूथ क्रमांक एक है वहां पर भी हमने देखा कि प्रधानमंत्री आवास योजना का क्रियान्वयन हो रहा है। वहां पर भी पक्की सड़कों का निर्माण, नल प्रत्येक घर तक पहुंच रहे हैं, गैस सिलेंडर जो है वो प्रत्येक घर तक पहुंच रहे हैं प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में। तो बहुत ही विश्वास के साथ मैं ये कह सकता हूं कि देश के देश के प्रधानमंत्री आदरणीय Narendra Modi जी के नेतृत्व में प्रत्येक स्थान का, प्रत्येक व्यक्ति का सर्वांगीण विकास करने का काम देश के प्रधानमंत्री आदरणीय Narendra Modi जी कर रहे हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।